Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज में आगे बढ़ते हैं और आज के सेशन में हम 30 नवंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको daily current affairs की पीडीएफ को Download करना है तो आप सभी को पता है कि Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर या फिर Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको daily current affairs की पीडीएफ मिल जाती है, वहां से आप इसे कलेक्ट कर सकते हैं। आज के करंट अफेयर का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, fifty fourth international film festival of India में बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि हाल ही में fifty four international film festival of India का आयोजन गोवा राज्य में किया गया, जिसमें देखिए बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड से एंडलेस बॉर्डर नाम की मूवी को सम्मानित किया गया। बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार ईरान की फिल्म एंडलेस बॉर्डर्स को दिया गया। इस फैक्ट को भी नोट कीजिएगा कि ये ईरान की मूवी है एंडलेस बॉर्डर्स। अब इसके अलावा जो अदर अवार्ड इस फिल्म फेस्टिवल में दिए गए उन पर भी एक बार हम यहाँ पर नजर डाल लेते हैं। देखिए बेस्ट एक्टर मेल का जो अवार्ड है इस अवार्ड शो में वो एंडलेस बॉर्डर्स के लिए पोरिया रहीमी सेम को दिया गया। बेस्ट एक्टर फीमेल की बात करें तो ये पार्टी ऑफ फुल्स के लिए मेलानी थियरी को दिया गया है। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड ब्लागाज लेसेंस के लिए स्टीफन कोमांडेरेव को दिया गया। और इसके अलावा विशेष जूरी अवार्ड जो है वो भारतीय मूवी कंतारा के लिए ऋषभ शेट्टी को दिया गया। बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड भारत की पंचायत के सीजन सेकेंड को दिया गया। इसके अलावा सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से माइकल डगलस को सम्मानित किया गया। ये प्री प्लान था, इससे पहले से ही काफी पहले घोषणा कर दी गई थी। आईसीएफटी यूनेस्को गांधी मेडल से ड्रिफ्ट मूवी को सम्मानित किया गया। और इस फिल्म फेस्टिवल में भारतीय सिनेमा में योगदान देने के लिए विशेष सम्मान एक्ट्रेस माधुरी दीक्षित को दिया गया है। और इसके अलावा fifty fourth international film festival of India में बेस्ट मूवी के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड से ईरानी मूवी एंडलेस बॉर्डर्स को सम्मानित किया गया। अब यहाँ पर यह याद रखिएगा कि fifty fourth international film festival of India Goa में देखिए 20 नवंबर को शुरू हुआ था और 28 नवंबर को ये समाप्त हुआ। स्टार्टिंग मूवी जो कि इस फिल्म फेस्टिवल में दिखाई गई, इसका नाम केचिंग डस्ट था। सबसे पहली बार इस फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत 1952 में की गई और पहला जो फर्स्ट इवेंट था वो 1952 में ही महाराष्ट्र के मुंबई में आयोजित किया गया था।
2004 से ये प्रथा या परंपरा बना ली गई कि इसका आयोजन अब हर साल गोवा राज्य में किया जाता है। तो 2023 में भी fifty fourth international film festival of India award का आयोजन गोवा राज्य में किया गया। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या crazy GK trick application से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs पीडीएफ में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार जरूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस भारतीय पैरा खिलाड़ी को एशिया सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? तो पैरा एथलीट ये है फ्रेंड्स शीतल देवी। किस खेल से संबंधित है? तो याद रखिएगा ये तीरंदाजी से संबंधित है। तीरंदाजी एक पैरा एथलीट है तीरंदाजी की शीतल देवी, याद रखिएगा। हाल ही में सऊदी अरब में एशियन पैरालंपिक कमेटी द्वारा देखिए भारत की पैरा तीरंदाज खिलाड़ी शीतल देवी को एशिया सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। वैसे एशियन पैरालंपिक कमेटी के द्वारा सऊदी अरब में छह अलग अलग कैटेगरीज में पुरस्कार दिए गए थे। इनमें से एशिया सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट पुरस्कार से भारत की तीरंदाज शीतल देवी को सम्मानित किया गया। यहाँ पर देखिए, अगर शीतल देवी जो कि पैरा तीरंदाज है फ्रेंड्स, इनका स्टेट पूछा जाए तो ये जम्मू कश्मीर राज्य से बिलोंग करती है। एशियाई पैरालंपिक 2022 में इन्होंने देखिए इंडिविजुअल कंपाउंड और मिक्स टीम कंपाउंड इवेंट में गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। तो शीतल देवी भारत की एक पैरा तीरंदाज एथलीट है, जिन्हें एशियाई पैरालंपिक कमेटी के द्वारा एशिया बेस्ट यंग एथलीट 2023 से सम्मानित किया गया है। अब एशियाई पैरालंपिक कमेटी की बात करें तो भारत में एशियाई पैरा खेलों को आयोजित करवाने वाली, कंट्रोल करने वाली यह गवर्निंग बॉडी है। इसकी स्थापना 2002 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर अबू धाबी यूएई में स्थित है। चेयरमैन की बात करें तो माजिद राशिद वर्तमान में एशियाई पैरालंपिक कमेटी के चेयरमैन है। स्पेशली शीतल देवी को याद रखिएगा, ये भारत की बहुत ही फेमस पैरा तीरंदाज एथलीट है। इसके बाद आगे आ जाइए, तेरहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? देखिए, पहला फैक्ट तो हम यहाँ पर ये नोट करेंगे कि तेरहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पर किया गया, तो इसका आयोजन हाल ही में भारत के तमिलनाडु राज्य में किया गया है। अब इस चैंपियनशिप का जो फाइनल है चेन्नई के मेयर राधाकृष्णन हॉकी स्टेडियम में खेला गया, जिसमें देखिए फाइनल में पंजाब ने हरियाणा को हराकर तेरहवीं senior men's national hockey championship 2023 का टाइटल अपने नाम किया है।
तो आंसर पंजाब हो जाएगा। विनर रही है पंजाब की हॉकी टीम और रनर अप रही है हरियाणा की हॉकी टीम। और इसके अलावा तमिलनाडु ने देखिए कर्नाटक को हराकर इस इवेंट का ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। तो गोल्ड मेडल हो जाता है पंजाब के नाम, सिल्वर मेडल हो जाता है हरियाणा के नाम और ब्रॉन्ज मेडल हो जाता है तमिलनाडु के नाम। फरवरी 2023 में इसी साल thirteenth hockey India senior women's national championship 2023 का भी आयोजन किया गया था। यह महिलाओं की हॉकी चैंपियनशिप है फ्रेंड्स, जिसका खिताब 2023 में मध्य प्रदेश की हॉकी टीम ने अपने नाम किया था। चैंपियनशिप की बात करें तो ये देखिए राष्ट्रीय स्तर की एक फील्ड हॉकी प्रतियोगिता या चैंपियनशिप है, जिसकी शुरुआत 1928 में की गई थी। 2023 में thirteenth senior national men's hockey championship 2023 का खिताब पंजाब की हॉकी टीम ने अपने नाम किया है। भारत का सबसे बड़ा tiger reserve Veerangana Durgavati tiger reserve किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नोट कर लीजिएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को। भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, जिसे देखिए मध्य प्रदेश राज्य में स्थापित किया जाने वाला है। एमपी गवर्नमेंट ने हाल ही में वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व के निर्माण के लिए एक आदेश जारी किया और इस आदेश के आधार पर मध्य प्रदेश में नौरादेही सेंचुरी और रानी दुर्गावती सेंचुरी को मिलाकर वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व स्थापित किया जाएगा। एमपी में इस टाइगर रिजर्व का टोटल एरिया 925 वर्ग किलोमीटर होने वाला है, जो कि भारत के किसी भी टाइगर रिजर्व में सबसे बड़ा होगा। दुर्गावती टाइगर रिजर्व एमपी का सातवां टाइगर रिजर्व बनेगा। इसके पहले वर्तमान में एमपी में छह टाइगर रिजर्व है, जिनमें कान्हा किसली नेशनल पार्क में Kanha tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve, Panna tiger reserve, Pench, Sanjay Gandhi या डुबरी और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। ये छह टाइगर रिजर्व एमपी में पहले से है। सातवां tiger reserve Rani Durgavati tiger reserve बनाया जा रहा है, जो कि पूरे भारत में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। अगला क्वेश्चन देखिए, देश का पहला टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस किस राज्य में बनाया जाएगा? देश का पहला telecom centre of excellence Bharat के उत्तर प्रदेश राज्य में स्थापित किया जाएगा। यूपी सरकार के द्वारा देखिए हाल ही में देश के पहले टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के निर्माण को मंजूरी दी गई। ये उत्तर प्रदेश राज्य में आईआईटी रुड़की का जो सहारनपुर कैंपस है, इस कैंपस में बनाया जाने वाला है। सेंटर काम क्या करेगा, इस सेंटर को स्थापित किए जाने का उद्देश्य क्या है, अगर हम इसकी बात करें तो यह सेंटर टेलीकॉम के क्षेत्र में रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए काम करेगा और इसके अलावा 5G को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब एआई से जोड़ने के लिए और इसके अलावा 6G पर रिसर्च के लिए इस सेंटर का निर्माण किया जा रहा है। तो देश का पहला telecom centre for excellence Uttar Pradesh राज्य में स्थापित किया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा अम्मा बैंक योजना की शुरुआत की गई? अम्मा बैंक योजना काफी इंपॉर्टेंट एक योजना है जो कि हाल ही में देखिए ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई। आंसर ओडिशा हो जाएगा। ओडिशा के सीएम नवीन पटनायक है, आप सभी जानते हैं इन्हें। इन्होंने हाल ही में देखिए राज्य की सभी ऐसी ग्राम पंचायत जहां पर बैंक अवेलेबल नहीं है, मतलब बैंक रहित राज्य में जितनी भी ग्राम पंचायत है उन्हें बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के उद्देश्य से अम्मा बैंक योजना की शुरुआत राज्य में की है। ओडिशा में इस योजना के पहले फेज में ओडिशा के सभी 30 जिलों को कवर किया जाएगा और इसके तहत साढ़े सात सौ कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइडर सेंटर खोले जाएंगे। इन सभी सर्विस प्रोवाइडर सेंटर के माध्यम से ही सभी ग्राम पंचायत जो कि बैंकिंग सेवाओं से अभी तक अवगत नहीं है या फिर जहां पर बैंकिंग सेवाएं नहीं पहुंच पाई है, उन सभी ग्राम पंचायतों को बैंकिंग सेवाओं से कनेक्ट किया जाएगा। इस प्रकार से देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय समावेशन के लिए योजना बनाने वाला ओडिशा देश का पहला राज्य बन गया है, जिसने अपने यहाँ की सभी ग्राम पंचायतों को बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध करवाने के लिए पर्टिकुलर कोई स्टेप उठाया है। इस योजना का नाम राज्य में अम्मा बैंक योजना है। किस राज्य की योजना है ऐसा पूछा जाए तो ये ओडिशा गवर्नमेंट की योजना है। योजना भी पता चल गई और आपको यहाँ पर उद्देश्य भी क्लियर हो गया कि किस क्षेत्र की योजना है। अब अम्मा बैंक योजना के अलावा अगर हम ओडिशा गवर्नमेंट की अदर स्कीम्स की बात करें तो हरिश्चंद्र सहायता योजना, मधु बाबू पेंशन योजना, कालिया योजना, बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना और मुख्यमंत्री खुशी योजना, ये अदर सेक्टर की ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जा रही योजनाएं हैं। यूएनएचसीआर नॉनसेन शरणार्थी पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? देखिए पहले तो हमें इसका फुल फॉर्म पता होना चाहिए कि यूएनएचसीआर एक्चुअल में क्या है। तो देखिए इसे United Nation High Commissioner for Refugees के नाम से जाना जाता है, जिसके द्वारा नॉनसेन शरणार्थी पुरस्कार प्रदान किया जाता है। 2023 में यह जो पुरस्कार है सोमालिया के पत्रकार और पूर्व शरणार्थी अब्दुल्लाही मायर को दिया गया। तो आंसर ले लेते हैं पहले, आंसर डी हो जाएगा। United Nation High Commissioner for Refugees द्वारा नॉनसेन शरणार्थी पुरस्कार 2023 से अब्दुल्लाही मायर को सम्मानित किया गया, जो कि सोमालिया की एक पत्रकार है और इसके अलावा पूर्व शरणार्थी है। अब बात आती है कि अब्दुल्लाही मायर को यह पुरस्कार दिया क्यों गया। तो देखिए फ्रेंड्स, अब्दुल्लाही मायर को यह जो पुरस्कार है केन्या में जो शिविरों में शरणार्थी रह रहे हैं उन्हें शिक्षित करने के लिए या उनके लिए शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास करने के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया गया है।
यह जो अवार्ड है 1954 में United Nation High Commissioner for Refugees के द्वारा शुरू किया गया था। यह उन संस्थाओं, समूहों या व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने रिफ्यूजीज के लिए, शरणार्थियों के लिए कोई भी कार्य किया हो, सराहनीय कार्य किया हो, किसी भी प्रकार का मूवमेंट चलाया हो उनके लिए, या फिर उनकी रक्षा का कार्य किया हो। तो अगर ऐसा कोई भी व्यक्ति है, समूह है या संगठन है तो उसे इस पुरस्कार से सम्मानित किया जा सकता है। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम यूनाइटेड नेशन एचसीआर की बात करें तो नाम से आपको समझ में आ जाएगा, शरणार्थियों के अधिकारों के लिए कार्य करने वाली ये यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है जिसकी स्थापना 1950 में की गई थी। इस संस्था द्वारा हाल ही में नॉनसेंस शरणार्थी पुरस्कार 2023 से सोमालिया की पत्रकार अब्दुल्लाही मायर को सम्मानित किया गया। अगला important question, seventh military literature festival 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए 2023 में सेवेंथ मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल के सातवें संस्करण का आयोजन चंडीगढ़ में 2-3 दिसंबर को किया जाने वाला है। आंसर चंडीगढ़ हो जाएगा। 2 दिसंबर को सेवेंथ मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल 2023 का इनॉग्रेशन पंजाब के सीएम भगवंत मान करने वाले हैं और इसके अलावा 3 दिसंबर को इसके समापन समारोह की अध्यक्षता पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित करने वाले हैं। अब यहाँ पर मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल की बात करें फ्रेंड्स, तो इसकी शुरुआत 2017 में की गई थी। इस फेस्टिवल में जितने भी गेस्ट होते हैं फ्रेंड्स, वो युद्ध, हिस्ट्री और इसके अलावा इंटरेक्चुअल एक्टिविटीज के बारे में चर्चा करते हैं। तो सेवेंथ मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन 2023 में चंडीगढ़ शहर में दिसंबर 2023 में किया जाएगा। हाल ही में किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े single site solar power plant Al Dhafra परियोजना का इनॉग्रेशन किया है? तो ये देश हो जाएगा यूएई, संयुक्त अरब अमीरात, जिसने देखिए हाल ही में अपने यहाँ पर दुनिया के सबसे बड़े single site solar power plant Al Dhafra project को लॉन्च किया है। देखिए फ्रेंड्स, इस योजना की टोटल विद्युत उत्पादन क्षमता की बात करें तो यह 2 गीगावाट है। इस परियोजना के माध्यम से यूएई में लगभग 2 लाख घरों को बिजली प्रदान की जाने वाली है। इस संयंत्र से सालाना 2.4 मिलियन टन कार्बन भी उत्सर्जित होने की उम्मीद है। तो वर्ल्ड का पहला single site solar power plant, जिसे अल धफरा प्रोजेक्ट नाम दिया गया, यह यूएई में स्थापित किया गया है। यूएई जो कि मध्य पूर्वी एशियाई देश है फ्रेंड्स, इसकी कैपिटल अबू धाबी है। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में एंड्री राजोएलिना किस द्वीपीय देश के राष्ट्रपति चुने गए?
तो एंड्री राजोइलिना द्वीपीय देश मेडागास्कर के नए प्रेसिडेंट चुने गए। आंसर ए हो जाएगा। इनकी पार्टी का नाम देखिए थोड़ा सा अजीब है, ध्यान से सुनिएगा। मेडागास्कर में एक पार्टी है जिसका नाम है यंग मालागासीज डिटरमिन्ड पार्टी। ये इस पार्टी के नेता है फ्रेंड्स एडी राजोएलिना, जिन्हें मेडागास्कर का प्रेसिडेंट चुना गया। वैसे मेडागास्कर के प्रेसिडेंट के रूप में ये इनका तीसरा कार्यकाल होगा। इसके पहले 2009 से लेकर 2014 तक इन्होंने मेडागास्कर के सातवें प्रेसिडेंट के रूप में काम किया है और इसके बाद 2019 से लेकर 2023 तक ये मेडागास्कर के नौवें प्रेसिडेंट के रूप में काम कर चुके हैं और अब 2023 में ये मेडागास्कर के दसवें प्रेसिडेंट चुने गए। तो इस तरह से एंड्री राजोइलिना मेडागास्कर के तीसरी बार प्रेसिडेंट चुने गए। मेडागास्कर की बात करें फ्रेंड्स तो ये हिंद महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है जिसकी कैपिटल अंतानानारिवो है। एंड्री राजोइलिना मेडागास्कर के तीसरी बार प्रेसिडेंट चुने गए। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 30 नवंबर के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में हम जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के सभी Current Affairs को वन लाइनर में यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। 27 जनवरी 2023 को तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन अहमदाबाद में किया गया। 28 जनवरी 2023 को विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया। 28 जनवरी 2023 को यूनेस्को ने यूक्रेन के ओडिशा को डेंजर साइट में एक विश्व धरोहर स्थल घोषित किया। 29 जनवरी 2023 को महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए न्यूजीलैंड ने अपने देश में डेबी हाकले मेडल शुरू करने की घोषणा की। 29 जनवरी 2023 को नेट साइवर को आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2022 चुना गया। राष्ट्रपति भवन में स्थित मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान किया गया। 29 जनवरी 2023 को आईसीसी इमर्जिंग महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2022 रेणुका सिंह को चुना गया और under 19 women T twenty world cup का खिताब इंडिया ने अपने नाम किया है। ये सभी करंट अफेयर इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जो कि जनवरी माह से हमसे पूछे जा सकते हैं। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड 2023 में बेस्ट सीरीज का अवार्ड स्कूप को दिया गया। हाल ही में जारी की गई बेसिक एनिमल हस्बेंड्री स्टेटिस्टिक्स 2023 रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादित करने वाला राज्य उत्तर प्रदेश राज्य है। बाली यात्रा महोत्सव ओडिशा राज्य से संबंधित है। प्रणब माय फादर और डॉटर रिमेम्बर्स बुक शर्मिष्ठा मुखर्जी के द्वारा लिखी गई। दक्षिण पूर्व एशिया की पहली dark sky reserve sanctuary Ladakh राज्य में खोली जाएगी। दुनिया का आठवां अजूबा अंकोरवाट मंदिर कंबोडिया में स्थित है। हाल ही में मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2023 ऑथेंटिक वर्ड को चुना गया। पहला खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर उज्ज्वला है।
नवा राष्ट्र स्तरीय प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास गुजरात राज्य में आयोजित किया गया। लास्ट देखिए, हाल ही में पद्मश्री प्राप्तकर्ता जवेरीलाल दलपत राम मेहता का निधन हुआ। इनका संबंध पत्रकारिता के क्षेत्र से है। ये सभी ऐसे Current Affairs हैं जिन्हें हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझा था। अब आ जाइए आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं। ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत रूप से स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को इसका आंसर कमेंट में देना है। कमेंट में बताइएगा, क्योंकि मैं सभी के कमेंट पढ़ता हूं, तो आपको जरूर बताना है कि इसका आंसर क्या है, कमेंट में बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों, आप सभी के लिए एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।